जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आज हम Weekly Current Affairs को डिस्कस करने वाले हैं। आज हम डिस्कस करेंगे आपके सामने 24 से लेकर 30 april 2023 के इंपॉर्टेंट Weekly Current Affairs. ये करंट अफेयर भारत के हर एग्जाम्स के लिए जरूरी है। दोस्तों ये जो Current Affairs है आपको दोनों मीडियम में प्रोवाइड किया जा रहा है, हिंदी और इंग्लिश। देखिए यहां पर मैंने 60 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं, यानी पूरे हफ्ते का आपका टेस्ट होगा और पूरे हफ्ते का आपका रिवीजन होगा। बुलेट की तरह प्रश्न आने वाले हैं, तो तैयार रहिए पहले प्रश्न के लिए। तो फ्रेंड्स पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको raja gupta current affairs लिखना होगा। तो आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाएंगे, जहां पर रेगुलरली आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जा रहा है। और रात को 9 बजे यहां पर टेस्ट भी होता है Current Affairs का, तो ये टेस्ट देना भी ना भूलें। तो आप Weekly Current Affairs का भी टेस्ट देंगे रात को, पढ़ के आइएगा। आइए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। हाल ही में वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाली आईएएफ की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? Who has become the first women officer of IAF to be awarded at the gallantry award? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है दीपिका मिश्रा। देखिए फ्रेंड्स, दीपिका मिश्रा पहली महिला अधिकारी बनी है और वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाली सबसे पहली आईएएफ ऑफिसर बनी है। IAF first women gallantry award Deepika Mishra receives Vayu Seva medal. Image में आप दीपिका मिश्रा को देख पा रहे हैं जो कि कमांडर हैं। विंग कमांडर दीपिका मिश्रा को पुरस्कार किसने दिया है? तो भारतीय वायुसेना की पहली महिला, महिला अधिकारी जो बनी है, इनको अवार्ड दिया है भारतीय वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari ने इन्हें पुरस्कार दिया है। दोस्तों बात करें तो अभी अगस्त 2021 में एक बाढ़ आई थी, बहुत भयानक बाढ़ आई थी मध्य प्रदेश में। दीपिका मिश्रा ने अपनी जान को जोखिम में डालते हुए आपदा राहत में काम किया और बहुत सारे लोगों की जान बचाई। दोस्तों अगला प्रश्न आप सभी के सामने आ गया है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस ये कब मनाया जाता है? When was national Panchayati Raj day celebrated? तो फ्रेंड्स हर साल 24 अप्रैल को हम मनाते हैं पंचायती राज दिवस। दोस्तों हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का सपना था कि अगर देश का विकास करना है तो आपको गांव का विकास करना होगा, आपको जो रूट लेवल है वहां पर सुधार लाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसी को ध्यान में रखते हुए 24 अप्रैल को संविधान में 73 अमेंडमेंट किया गया 1992 में और 1993 में पूरे भारत में लागू हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? When is world malaria day observe? तो फ्रेंड्स हर साल 25 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस। कब मनाया जाता है? 25 अप्रैल को मनाया जाता है। दोस्तों क्यों मनाया जाता है? ताकि हम मलेरिया को नियंत्रित कर सकें, ताकि हम मलेरिया को कंट्रोल कर सकें और लोगों को जागरूक कर सकें कि मलेरिया कितना खतरनाक बीमारी है। 2023 की यदि आपसे थीम पूछी जाए यदि, तो ये है time to deliver zero malaria, investment, innovation, implementation. अगला प्रश्न रहा, प्रकाश सिंह बादल हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? Prakash Singh Badal was the former chief minister of which state who passed away recently? तो प्रकाश सिंह बादल पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। यहां पर आप देख पा रहे हैं प्रकाश सिंह बादल, इनका 25 अप्रैल 2023 को निधन हो गया है। दोस्तों यदि एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि प्रकाश सिंह बादल किस पार्टी से संबंधित थे, तो सैड पार्टी से संबंधित थे। शिरोमणि अकाली दल इनकी पार्टी का नाम है और 95 इयर्स की उम्र में इनका निधन हुआ है। 1927 में इनका जन्म हुआ था। दलाई लामा ने किस वर्ष का रमन मैग्सेसे पुरस्कार व्यक्तिगत रूप से प्राप्त किया है? The Dalai Lama has personally received the Ramon Magsaysay award for which year? तो दलाई लामा को 1959 का अभी पुरस्कार मिला है। दोस्तों 1959 में इनके जो बड़े भाई हैं उन्होंने ये पुरस्कार रिसीव किया था, ये वहां जा नहीं पाए थे। तो जो रमन मैग्सेसे के जो सदस्य हैं वहां इनके निवास पर आए और उन्होंने इन्हें यह पुरस्कार दिया है। 1959 के रमन मैग्सेसे पुरस्कार इन्होंने प्राप्त किया है। दोस्तों दलाई लामा जो है 1959 में इनको रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपका आने वाला है। नेक्स्ट है, भारत और कौन सा देश net zero innovation virtual centre बनाने पर हाल ही में सहमत हुआ है? India and which country have agreed to set up a net zero innovation virtual centre. तो फ्रेंड्स भारत और यूनाइटेड किंगडम ने फैसला किया है कि दोनों मिलकर के net zero innovation virtual centre बनाएंगे। दोस्तों भारत के विभिन्न अखबारों में यह खबर छपी हुई थी। अब समझते हैं कि क्या हुआ है। तो दोस्तों भारत के पृथ्वी और विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ये छह दिन की यात्रा पर गए थे यूनाइटेड किंगडम, जहां पर दोनों देशों ने समझौता किया है कि हम ऐसा इकोसिस्टम बनाएंगे जहां हम ऐसा मैन्युफैक्चर करेंगे जो हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हम हरित हाइड्रोजन की तरफ बढ़ेंगे, हम डीकार्बनाइजेशन की तरफ बढ़ेंगे, हम उन क्षेत्रों की तरफ बढ़ेंगे जिससे कि दोनों देश मिलकर के प्रगति कर सके और पर्यावरण को नुकसान भी ना पहुंचे।
मुलापेटा बंदरगाह, ये जो परियोजना है इसकी नींव किस राज्य ने रखी है? The foundation stone of Mulapeta बंदरगाह has been laid by which state? तो मुलापेटा जो बंदरगाह है दोस्तों, आप याद रखिएगा, ये जो है आंध्र प्रदेश राज्य के द्वारा इसके फाउंडेशन को रखा गया। दोस्तों आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, इन्होंने मुलापेटा बंदरगाह की नींव नींव रखी है। दोस्तों आंध्र प्रदेश में श्रीकाकुलम जिला, जहां पर चार हजार तीन सौ बासठ करोड़ रुपए की लागत से मुलापेटा फील्ड बनाया जाएगा। ये बंदरगाह बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा, साथ में जो इसके पड़ोसी राज्य हैं उनको भी फायदा पहुंचाएगा, जिसकी मदद से माल को विभिन्न देशों तक लाया जाएगा और दूसरे देशों से भारत लाया जाएगा। हाल ही में पीएम मोदी जी ने किसे सार्वजनिक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए पुरस्कार प्रदान किया है? Who has been conferred the award for excellence in public administration by PM Modi ji? तो फ्रेंड्स, पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को हाल ही में पीएम मोदी जी के द्वारा सार्वजनिक प्रशासन में बेस्ट एक्सेलेंस का अवार्ड मिला है। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि इसने ऐसा क्या किया है, ये मास्टर प्लान क्या है, कैसा है। तो देखिए, गति शक्ति जो मास्टर प्लान है 2021 में लॉन्च किया गया, जिसके तहत भारत में रोडवे को डेवलप करना है, रेल ट्रांसपोर्ट को डेवलप करना है, रिन्यूएबल कैपेसिटी को डेवलप करना है, जिससे कि हम लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर को और बूस्ट करें ताकि हमारी इकोनॉमी सुचारू रूप से आगे बढ़ते रहे। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, आज आखिरी दिन है सरकारी नौकरी प्लान का। दोस्तों आज के दिन अगर आप एनरोल करते हो थ्री इयर्स के सब्सक्रिप्शन के लिए तो आपको केवल तीन हजार सात सौ सत्रह रुपए पे करने हैं और राजा C A ten code use करना जरूरी है। एक ही प्लान से आप बहुत सारी सरकारी परीक्षा की तैयारी कर सकते हो। तो जिन्होंने किया है उनको उन्होंने स्टार्ट कर दिया, जिन्होंने नहीं किया तो कर लीजिएगा, आज आखिरी दिन है। तो SSC exams, police exam, state SSC exam, state PSC exam, ये भी आप कवर कर सकते हो, ठीक है। चलिए, सूडान में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए हाल ही में कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया? Which operation has been launched to evacuate Indian nationals stranded in Sudan? तो फ्रेंड्स, सूडान में जो ऑपरेशन चलाया जा रहा है यह है ऑपरेशन कावेरी। क्या नाम है? ऑपरेशन कावेरी नाम है। दोस्तों वहां पर सूडान में शांति काल नहीं चल रहा है, वहां पर क्या हो रहा है, आपस में ही लड़ाई कर रहे हैं। तो दोस्तों भारत की जिम्मेदारी है कि वो अपने नागरिकों को वापस सुरक्षित लाए। तो भारत अपने नागरिकों को तो ला ही रहा है, साथ में मित्र राष्ट्र के जितने भी नागरिक हैं उनको भी वहां से वापस ला रहा है। सूडान में अर्धसैनिक रैपिड सपोर्ट और सेना के बीच में घमासान चल रहा है, वहां पर चार हजार भारतीय फंसे हुए हैं।
Next question, international Chernobyl disaster remembrance day ये कब मनाया जाता है? When is international Chernobyl disaster remembrance day observe? तो फ्रेंड्स हर साल 26 अप्रैल को मनाया जाता है international Chernobyl disaster remembrance day. दोस्तों आखिर हुआ क्या था? तो चेरनोबिल में चार ब्लास्ट हुए थे। यहां पर न्यूक्लियर प्लांट है यूक्रेन में। तो दोस्तों 26 अप्रैल 2016 को इसकी घोषणा हुई है। 1986 में यहां पर चार विस्फोट हुए थे। यूक्रेन के प्रिपियात शहर में ऐसी घटना हुई है जब उस समय वो सोवियत संघ का हिस्सा था। भारतीय साइकिलिंग महासंघ के अध्यक्ष हाल ही में कौन चुने गए? Who has been elected as the president of Cycling Federation of India? तो इसका राइट आंसर है पंकज सिंह। कौन है पंकज सिंह दोस्तों? तो राजनाथ सिंह के बेटे हैं जो कि भारत के वर्तमान डिफेंस मिनिस्टर हैं। तो नोएडा से भाजपा विधायक भी हैं। इन्हें भारतीय साइकिलिंग महासंघ का अध्यक्ष चुना गया है। हाल ही में सिपरी की रिपोर्ट पेश की गई। इसके अनुसार ग्लोबल मिलिट्री पर भारत खर्च करने के मामले में किस स्थान पर है? तो फ्रेंड्स भारत चौथे स्थान पर सबसे ज्यादा डिफेंस के सेक्टर में खर्च करता है। और दोस्तों अगर आपसे बात करें तो सबसे ज्यादा जो वेपन्स है फोर्थ नंबर पर भारत के पास ही हैं। इंडिया दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट डिफेंस एक्सपेंडर बना है और ये रिपोर्ट सिपरी ने जारी की है। 2022 में भारत ने करीब 6 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए हैं और लास्ट ईयर की बात करें तो ये था 5.86 लाख करोड़। सबसे ऊपर अमेरिका है जिसने 71 लाख करोड़ रुपए खर्च किए हैं। चीन की बात करें तो 23 लाख करोड़ रुपए खर्च किए हैं। नेक्स्ट है PSLV C fifty five mission को सफलतापूर्वक किसने लॉन्च किया है? Who has successfully launch the PSLV C fifty five mission? तो PSLV C fifty five mission को इसरो ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? इसरो ने लॉन्च किया है। दोस्तों इस मिशन की मदद से सिंगापुर की दो उपग्रह, दो सैटेलाइट भेजी जाएंगी जो अर्थ के ऑब्जर्वेशन में मदद आएंगी। इसरो 1969 में स्थापित हुआ है। यह एक भारत का राष्ट्रीय स्पेस एजेंसी है। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और एस सोमनाथ इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीरंदाजी वर्ल्ड कप 2023 हुआ, भारत ने इसमें कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने इसमें चार मेडल जीते हैं। कितने? भारत ने इसमें चार मेडल जीते हैं तीरंदाजी में। तिरंगे का शान बढ़ाया है इन भारतीयों ने। ये मैच था एंटीलिया में हुआ है। कहां पर हुआ है? एंटीलिया में। दोस्तों तुर्की में है एंटीलिया, जहां पर इसका आयोजन किया गया है। ज्योति सुरेखा वेनम महिला इंडिविजुअल कंपाउंड में स्वर्ण पदक जीती है। ठीक है, भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा कहां पर शुरू हुई? इंडिया की पहली वाटर मेट्रो सेवा हाल ही में कोची में शुरू हुई है। कोची कहां पर है? कोची केरल राज्य में। कहां पर है? केरल राज्य में। ये वो मेट्रो सेवा है जो हाल ही में केरल राज्य में स्टार्ट की गई है। दोस्तों, केरल की ये कमर्शियल कैपिटल कही जाती है कोचिन। इसका नाम रखा गया है मेट्रोलाइट। ये आसपास के एरिया को कनेक्ट करने में मददगार होगी। नेक्स्ट है मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स, जिसे हम बोलते हैं एम एम ए वन। इस फेडरेशन का हाल ही में अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो एम एम ए वन का अध्यक्ष बनाया गया है महावीर सिंह फोगाट को। किसे बनाया गया है? महावीर सिंह फोगाट को। इमेज में आप महावीर सिंह फोगाट को देख रहे हैं। 2016 में दंगल मूवी आई थी तो आमिर खान ने इन्हीं का अभिनय किया है। बहुत फेमस व्यक्ति हैं, फेमस पहलवान, इनकी सारी लड़कियां कुश्ती में शामिल हैं। एम एम ए जो फेडरेशन है, एम एम ए जो है ये मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स कहलाता है, जिसमें किक भी होती है, बॉक्सिंग भी होती है, तो अलग-अलग फॉर्म की टेक्निक एक साथ किए जाते हैं। राष्ट्रीय चिकित्सा उपकरण नीति 2023 को हाल ही में किसने मंजूरी प्रदान की है? तो नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी 2023 को हाल ही में भारत की केंद्रीय मंत्रिमंडल ने, यूनियन कैबिनेट ने मंजूरी प्रदान की है और ये बात बोली है कि अगले फाइव इयर्स में भारत 11 बिलियन डॉलर से 50 बिलियन डॉलर तक बढ़ जाएगा, ये इंडस्ट्री बहुत बढ़ जाएगी। दोस्तों, भारत के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं ये है मनसुख मंडाविया। इन्होंने बोला है कि भारत में बहुत सारे पेशेंट को उपकरण की जरूरत पड़ती है, यानी इन डिवाइसेस की जरूरत पड़ती है। कोरोना के समय आपने देखा था। तो फ्रेंड्स, भारत पहले से तैयार है, भारत ऐसे चिकित्सा उपकरण को बढ़ाएगा और दुनिया को भी सप्लाई करेगा। फार्म मशीनरी प्रौद्योगिकी पर हाल ही में शिखर सम्मेलन किया गया। Where is the summit of farm machinery technology held? तो फार्म मशीनरी प्रौद्योगिकी पर न्यू दिल्ली ने नई दिल्ली पर शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसका उद्घाटन भारत के कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने किया है। दोस्तों, इसका आयोजन भारतीय उद्योग परिसंघ ने किया और ट्रैक्टर एंड मैकेनाइजेशन एसोसिएशन ने किया। दोस्तों, भारत के जो कृषि मंत्री हैं, इन्होंने कहा है कि हम छोटे किसानों को अलग-अलग उपकरण प्रोवाइड करेंगे, सब्सिडी रेट में उनको फायदा प्रदान करेंगे ताकि वो अच्छे से किसानी कर सके। विश्व पृथ्वी दिवस हर साल कब मनाया गया? When was World Earth Day celebrated? तो हर साल हम 22 अप्रैल को मनाते हैं विश्व पृथ्वी दिवस, हैप्पी अर्थ डे मनाते हैं। 1970 से इसका आयोजन किया जा रहा है और इसकी थीम आपको याद रखनी है, हमारे ग्रह में निवेश, इन्वेस्टिंग इन our planet. दोस्तों, इसका आयोजन इसलिए किया जाता है ताकि हम अपने पृथ्वी को बचाएं, ताकि पर्यावरण को बचाएं और लोगों को जागरूक करें।
नेक्स्ट है राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन, इसका अध्यक्ष हाल ही में किसे नियुक्त किया? Who has been appointed chairman of NTRO? तो एनटीआरओ के हाल ही में जो चेयरमैन बनाए गए हैं इनका क्या नाम है? तो ये शांतनु राय। क्या नाम है इनका? शांतनु राय इनका नाम है। दोस्तों एनटीआरओ 2004 में स्थापित हुई है और ये राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के तहत एक तकनीकी खुफिया एजेंसी है। क्लियर है, आपको याद रहेगा, इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टार स्पोर्ट्स ने किस क्रिकेटर को बिलीव एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? Which cricketer has been appointed as a Believe ambassador by Star Sports? तो स्टार स्पोर्ट्स ने हाल ही में बिलीव एम्बेसडर बनाया है ऋषभ पंत को। ऋषभ पंत को बिलीव एम्बेसडर हाल ही में बनाया गया है। दोस्तों द वॉल्ट डिज्नी कंपनी की जो स्वामित्व वाला है स्टार स्पोर्ट्स, तो भारतीय क्रिकेटर ऋषभ पंत को इन्हें बिलीव एम्बेसडर बनाया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ने किसे अपना सीईओ और एमडी नियुक्त किया? Who has been appointed by Tata Electronics as its CEO and MD? तो टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के एमडी बनाए गए हैं रणधीर ठाकुर। क्या नाम है? रणधीर ठाकुर। 18 अप्रैल को सेमीकंडक्टर निर्माण क्षमताओं को मजबूत करने के लिए रणधीर ठाकुर को सीईओ बनाया गया है। हाल ही में एस एस दुबे को नया सीजीए बनाया गया है। राजेश मल्होत्रा पीआईबी के प्रधान महानिदेशक बनाए गए हैं। रणवीर सिंह को पेप्सी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। हाल ही में तारिक फतेह का निधन हो गया, वह कौन थे? तो तारिक फतेह थे पाकिस्तानी कनाडाई पत्रकार जिनका हाल ही में निधन हो गया है। इमेज में आप तारिक फतेह को देख पा रहे हैं। 2023 24 अप्रैल को उनका निधन हुआ। ये पाकिस्तान का हमेशा आलोचना करते थे, थे पाकिस्तानी पर इनका दिल था हिंदुस्तानी। भारत में जल निकायों पर पहली गणना में जल निकायों की संख्या में सबसे पहला स्थान किस स्टेट का है? तो पहला स्थान किस राज्य का है? पश्चिम बंगाल का है, वेस्ट बंगाल का है, वाटर बॉडीज में। तो फर्स्ट सेंसस रिपोर्ट जारी किया गया, ऐसा पहली बार हुआ है। भारत में चौबीस लाख चौबीस हजार पांच सौ चालीस ऐसे रिजर्वायर्स हैं जो पॉन्ड्स हैं, टैंक्स हैं, लेक्स हैं, अलग-अलग प्रकार के यहां पर रिजर्वायर्स है, संसाधन है। ठीक है, तो फ्रेंड्स देश के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि जल शक्ति मंत्रालय ने ऐसा सेंसेक्स जारी किया है, ऐसा पहली बार हो रहा है कि जल निकायों की पहली गणना रिपोर्ट जारी की गई है।
आईआईटी मद्रास कौन सा आईआईटी मद्रास ने किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया? तो आईआईटी मद्रास ने हाल ही में तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया है। तो दोस्तों आईआईटी मद्रास धीरे धीरे अपनी ब्रांचेस को पूरी दुनिया में फैला रहा है। और दोस्तों इससे क्या होगा, तंजानिया को बूस्टअप मिलेगा, उसको टेक्निकल नॉलेज मिलेगा, वहां के युवाओं को और सीख मिलेगी। तो अक्टूबर 2023 में इसकी क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी। हाल ही में किसने ई श्रम पोर्टल में नई सुविधाएं लॉन्च की है? तो हाल ही में भूपेंद्र यादव जी ने ये ई श्रम पोर्टल की नई सुविधाएं लॉन्च की हैं। ई श्रम जो है ये अनऑर्गेनाइज्ड जो कामगार हैं, तो अनऑर्गेनाइज्ड जो कामगार हैं, जो असंगठित कामगार हैं, उनके लिए राष्ट्रीय डेटाबेस तैयार करने का काम ये करते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करें भूपेंद्र यादव जी की, तो भूपेंद्र यादव जी प्रेजेंट में केंद्रीय श्रम और रोजगार और पर्यावरण मंत्रालय संभाल रहे हैं। इसमें प्रवासी श्रमिकों का डाटा इकट्ठा किया जाएगा, विवरण दर्ज किया जाएगा और सुविधा को जोड़ा जाएगा। तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच, इसका आयोजन किसने किया है? Who has conducted the coastal security exercise Sagar Kavach? तो सागर कवच को इंडियन कोस्ट गार्ड ने हाल ही में आयोजित किया है। सागर कवच इसलिए जरूरी क्योंकि इससे हम आतंकवादियों से भी लड़ सकते हैं मिलकर के, और जो जो वहां पर अवैध लोग आ जाते हैं, एंटर कर जाते हैं, उसको भी रोकना हमारा मकसद है। और 25 से 26 अप्रैल 2023 में सागर कवच नाम का संयुक्त तटीय सुरक्षा अभ्यास आयोजित किया गया, जिसमें भारतीय नौसेना, बीएसएफ शामिल हुई, पश्चिम बंगाल पुलिस शामिल हुई, वन विभाग शामिल हुए। मामू कोया कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? Who was Mamu Koya who passed away recently? तो मामू कोया ये कौन थे? मलयालम अभिनेता थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। इमेज में आप मामू कोया को देख पा रहे हैं। दोस्तों ये हास्य कलाकार थे, कॉमेडियन थे। 77 इयर्स की उम्र में इनका निधन हुआ है। लंदन के तेलुगु एसोसिएशन के द्वारा किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया गया? Who has been awarded the lifetime achievement award by the Telugu Association of London? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है doctor Raghuram Pillarisetti. Doctor Raghuram Pillarisetti को तेलुगु एसोसिएशन द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया गया है। दोस्तों ये ब्रेस्ट सर्जन है और स्वास्थ्य के क्षेत्र में इनका पुरस्कार दिया गया है लंदन की तेलुगु एसोसिएशन के द्वारा। बांग्लादेश के हाल ही में नए राष्ट्रपति बने, तो नए राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? Who has been sworn as the new president of Bangladesh? तो बांग्लादेश के नए प्रेसिडेंट बने हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू ने शपथ ले ली है और ये जो है अब्दुल हामिद की जगह लेंगे। 24 अप्रैल 2023 को जिनका कार्यकाल समाप्त हो गया है।
फसल बीमा योजना में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार किस राज्य को मिला है? तो फसल बीमा योजना में सबसे बेस्ट परफॉर्म किया कर्नाटक राज्य ने। किसने किया है? कर्नाटक राज्य ने। दोस्तों फसल बीमा योजना 2016 में स्टार्ट की गई। देखिए फसल बीमा योजना के तहत क्या किया जा रहा है, देखिए नामांकन किया जा रहा है किसानों का। किसानों को 2022 में कर्नाटक राज्य ने 23.86 लाख नामांकन किया है और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका फायदा दिलाने का प्रयास किया है। अगर आपका किसी भी तरीके से प्राकृतिक आपदा के कारण आपको हानि होगा तो किसानों के प्रीमियम का जो भुगतान है वो कौन पे करेगा? सरकार पे करेगी। 2016 में इसे स्टार्ट किया गया है। क्रॉस कोर्ट नाम की जो पुस्तक है हाल ही में किसने लॉन्च किया है? A book titled Cross Court has been launched, whose autobiography is. तो फ्रेंड्स जयदीप मुखर्जी की ऑटोबायोग्राफी है क्रॉस कोर्ट। देखिए जयदीप मुखर्जी की बात करें तो ये टेनिस प्लेयर है। कौन से प्लेयर हैं? ये टेनिस के खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपनी आत्मकथा का विमोचन किया है। एक पंचायत एक खेल का मैदान, इस परियोजना को हाल ही में किस राज्य में शुरू किया गया? The one panchayat one playground, तो इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है केरल राज्य ने। दोस्तों लोगों में खेल भावना को बढ़ाना और लोगों में खेल को प्रसारित करना, विज्ञापन, विज्ञापन देना, इसको लेकर के एक खेल एक पंचायत योजना को पिनराई विजयन जी ने लॉन्च किया है। दोस्तों खेल संस्कृति को उससे बढ़ावा मिलेगा और हर पंचायत में हाई क्वालिटी वाले खेल के मैदान तैनात तैयार किए जाएंगे। हाल ही में भारत और किस देश ने हवाई सेवा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Indian which country have recently signed air service. तो भारत और गुयाना ने हाल ही में एयर सर्विस को लेकर के साइन किया है। इससे दोनों देशों में क्या होगा? व्यापार बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? व्यापार बढ़ेगा। क्लियर है? तो भारत और गुयाना ने दोनों ने ऐसा फैसला लिया है। बार्सिलोना खिताब 2023 की घोषणा हुई। तो बार्सिलोना खिताब 2023 को किसने जीता है? तो बार्सिलोना खिताब 2023 को कार्लोस अल्कराज ने जीता है। इन्होंने स्टेफनोस सित्सिपास को हराया जो कि ग्रीस के प्लेयर है। कार्लोस अल्कराज स्पेन के खिलाड़ी हैं। तो कार्लोस अल्कराज ने स्टेफनोस सित्सिपास को सीधे सेटों में हरा करके इसे अपने नाम कर लिया है। दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास जिसे हम बोलते हैं लॉक्ड शील्ड, इसका आयोजन किस देश में किया गया? The world's largest cyber defence exercise locked shield was held. तो लॉक्ड शील्ड एस्टोनिया में हुआ है। एस्टोनिया में तल्लिन, वहां पर साइबर रक्षा अभ्यास हुआ है। नाटो मेंबर्स और भी देश इसमें शामिल हुए हैं। तो ये जो एक्सरसाइज है लॉक्ड शील्ड, ये नाटो के सहयोगियों के द्वारा आयोजित किया जाता है, खासकर साइबर सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए।
माड़ा गांव किस स्टेट में है जो भारत का पहला गांव बना है? Mana village is in which state which has become the first village in India? तो माड़ा गांव आपको याद रखना है, माड़ा गांव जो है ये उत्तराखंड राज्य में है। कहां पर है? उत्तराखंड राज्य में है। यहां पर देखें आप, उत्तराखंड राज्य में है। उत्तराखंड में है चमोली, चमोली जिला, वहां पर आपको माड़ा गांव देखने को मिलेगा। पहले इसे भारत का अंतिम गांव के नाम से जाना जाता था, लेकिन लास्ट ईयर संबोधन किया था नरेंद्र मोदी जी ने और कहा था माड़ा गांव लास्ट गांव नहीं होगा बल्कि भारत का सबसे पहला विलेज होगा, इसलिए साइन बोर्ड को हटा करके भारत का प्रथम गांव माड़ा लिख दिया गया है। हाल ही में सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में किस भारतीय क्रिकेटर के नाम पर एक गेट का इनॉग्रेशन किया गया? A gate named after which Indian cricketer has been unveiled at the Sydney cricket ground? तो फ्रेंड्स इनका नाम है सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर के नाम पर सिडनी का जो गेट है, नॉट आप कह सकते हो कि स्टैंड, स्टैंड शारजाह में होगा यूएई में, तो गेट का नाम इनके नाम पर रखा गया है। दोस्तों 2004 में टेस्ट में 241 रनों की नाबाद पारी खेली थी और सचिन ने सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में खेली थी, तो ये अपने आप में यादगार थी। 2014 में इन्हें नो, भारत रत्न मिला है। अमेरिका के किस राज्य ने दिवाली को राष्ट्रीय अवकाश घोषित किया है? Which US state has declared Diwali as a national holiday? तो ये जो राज्य है ये है पेंसिल्वेनिया। पेंसिल्वेनिया राज्य ने घोषित किया है कि अब हम अपने सारे कर्मचारियों को छुट्टी देंगे दीपावली के दिन, ठीक है। और इस कदम की घोषणा गवर्नर टॉम वुल्फ ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी को नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला? Which company has recently got the status of Navratna company? तो ये है रेल विकास निगम लिमिटेड। तो रेल विकास निगम लिमिटेड एक मिनी रत्न कंपनी थी, अब इसे नवरत्न कंपनी बना दिया गया है। रेल विकास निगम लिमिटेड भार, भारतीय रेलवे के ब्रांच के रूप में काम करती है, जो रेलवे के डेवलपमेंट लिए काम करती है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। किस देश की कंपनी ने अयोध्या शहर को कचरे से बायोडीजल बनाने वाले पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो कचरे से जो यहां पर बेल्जियम जो देश है, बेल्जियम देश की कंपनी है, तो वो अयोध्या शहर में कचरे से बायोडीजल बनाएगी। और ये न्यूज हिंदुस्तान टाइम्स में पब्लिश की गई थी। तो इस कंपनी का क्या नाम है? इस कंपनी का नाम है वीटो कंपनी। हाल ही में अयोध्या के इन्हों के ऑफिसर्स से मुलाकात की ताकि ये काम स्टार्ट कर पाए। कौर सिंह कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो आपको याद रखना है कौर सिंह मुक्केबाज थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है।
क्लियर है? 1982 में एशियाई खेलों में भारत को इन्होंने पदक दिलाए थे। विश्व बैंक के रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो रसद प्रदर्शन जो होता है, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स बोलते हैं, तो भारत की रैंक इसमें 38 है। कितनी है? 38 है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने सलोखा योजना लागू की है? तो कौन सा राज्य है? तो ये राज्य महाराष्ट्र राज्य, जिसने सलोखा योजना को स्टार्ट किया है। दोस्तों एक हजार रुपए के नाम मात्र रजिस्ट्रेशन फीस से एक हजार रुपए के स्टाम्प शुल्क के बदले आप अपनी कृषि भूमि को अदला बदला कर सकते हैं, आदान प्रदान कर सकते हैं। ये महाराष्ट्र राज्य में लॉन्च किया गया है। हाल ही में किस राज्य ने 2030 तक सरकारी विभागों में 100% इलेक्ट्रिक वाहन बनाने का लक्ष्य रखा है? तो फ्रेंड्स, ऐसा फैसला उत्तर प्रदेश राज्य ने लिया है कि वो अपने सारे सरकारी डिपार्टमेंट में 100% इलेक्ट्रिक वाहन चलाएंगे, ताकि पर्यावरण को जो हम बचाने का प्रयास कर रहे हैं उस पर हम खरे उतरे, आगे बढ़ें। मलेरिया उन्मूलन पर एशिया पैसिफिक लीडर्स कॉन्क्लेव का आयोजन कहां पर किया गया? तो मलेरिया जो उन्मूलन है इसको लेकर के न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में हाल ही में इस कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। इसका आयोजन जो है, इसका जो उद्घाटन है, ये हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया जी ने किया है, ताकि भारत में, पूरी दुनिया में और इस क्षेत्र में मलेरिया को कम किया जा सके। और इसका लक्ष्य है कि 2030 तक मलेरिया उन्मूलन के लिए कार्रवाई को प्रेरित करना। हाल ही में खोंगजोम दिवस किस राज्य में मनाया जाएगा? तो जो खोंगजोम दिवस है ये मणिपुर राज्य में मनाया जाएगा। कहां पर मनाया जाएगा? मणिपुर राज्य में खोंगजोम दिवस मनाया जाएगा। मणिपुर में है थाउबल जिला, वहां पर अठारह सौ इक्यानवे में अंग्रेजों और मणिपुर, मणिपुर के बीच में युद्ध हुआ था और इसी को कहते हैं खोंगजोम दिवस। हाल ही में किस राज्य ने 12 घंटे की ड्यूटी वाला बिल विधानसभा में पारित किया है? तो 12 घंटे की ड्यूटी वाला जो बिल है तमिलनाडु राज्य ने पारित किया है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के सचिव हाल ही में कौन बने हैं? Who has become the secretary department for promotion of industry and internal trade? तो इनका क्या नाम है? तो यह राजेश कुमार सिंह। क्या नाम है इनका? राजेश कुमार सिंह नाम है। राजेश कुमार सिंह 25 अप्रैल को उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, जिसमें बोलते हैं डीपीआईआईटी, तो इसमें सचिव का पदभार संभालेंगे। राजेश कुमार सिंह किसका स्थान लेंगे? अनुराग जैन का स्थान लेंगे। बीएमडी इंटरसेप्टर मिसाइल का पहला उड़ान परीक्षण हाल ही में किसने किया है? तो बीएमडी जो है बैलिस्टिक मिसाइल है जो हमारे, जो किसी भी दुश्मन देश के द्वारा फेंका जा सकता है। तो डीआरडीओ ने एक इंटरसेप्टर मिसाइल को लॉन्च किया है, इसका सफल परीक्षण लॉन्च किया है। अगर कोई बैलिस्टिक मिसाइल आती है तो उसे ये नाकाम कर देगा, असफल कर देगा, दुश्मन देश के छक्के छुड़ा देगा।
ठीक है, उदय तंबर को किस देश में जातिगत न्याय सलाहकार मंडल का हाल ही में सदस्य बनाया गया है? ठीक है, तो कहां पर बनाया गया है? अमेरिका में। अमेरिका में उदय तंबर को जातिगत न्याय सलाहकार मंडल का सदस्य बनाया गया है, जो न्यूयॉर्क सिटी में है। ठीक है, उदय तंबर की बात करें तो अमेरिका में युवा विकास सेवाओं पर काम करने वाले भारतीय मूल के सीईओ हैं। गांधी सागर वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है जिसे चीते के लिए दूसरे निवास स्थान के रूप में डेवलप किया जा रहा है? तो ये कहां पर है? मध्य प्रदेश राज्य में है गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य। आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश में कूनो नेशनल पार्क है और कूनो नेशनल पार्क में जो है ये श्योपुर में है, तो वहां पे धीरे धीरे चीतों की संख्या बढ़ रही है। अगर ऐसा होता है तो चीते एक दूसरे को भी मार सकते हैं, तो ऐसी नौबत ना आए तो चीतों को ट्रांसफर किया जाएगा गांधी सागर। अब इसकी घोषणा एमपी के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने की है। एडवांटेज हेल्थ केयर इंडिया 2023 इसका छठवां संस्करण हाल ही में कहां पर आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया, advantage health care India summit का। ये वन अर्थ वन हेल्थ की थीम पर लॉन्च किया गया, जो कि जी ट्वेंटी की थीम के जैसा ही है। इसके तहत हम पूरी दुनिया से आग्रह कर रहे हैं कि ऐसी इमरजेंसी के केस में हम हेल्थ के इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा सकते हैं, हमें स्वास्थ्य के इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करना चाहिए और पूरी दुनिया को एक साथ इस काम के लिए आगे आना चाहिए। किस राज्य ने आदिवासी छात्रों के लिए मोबाइल विज्ञान प्रयोगशाला शुरू किया है? तो ये जो राज्य है यह है महाराष्ट्र राज्य। महाराष्ट्र राज्य ने आदिवासी छात्रों के लिए एक मोबाइल विज्ञान प्रयोगशाला को स्टार्ट किया है। ये खासकर नक्सल प्रभावित जो गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट है वहां पे स्टार्ट किया गया है। ये स्कूल वैन के माध्यम से कई स्कूलों पे ले जाया जाएगा और साइंस से रिलेटेड उनको टीचिंग्स दी जाएगी ताकि उनका व्यवहारिक ज्ञान बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित की गई एससीओ रक्षा मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? तो who will chair the recently SCO defence minister meeting? तो एससीओ की डिफेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह करेंगे। 28 अप्रैल को न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया जा चुका है और इस बैठक में एससीओ के सारे मेंबर्स यहाँ पे पार्टिसिपेट किए। एससीओ की स्थापना 2001 में हुई है, जिसका हेडक्वार्टर शंघाई चीन में है। हाल ही में नेस्कॉम के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? Who has been appointed as the NASSCOM head या चेयरमैन? तो यह अनंत महेश्वरी। अनंत महेश्वरी आप देख पा रहे हैं। तो ये नेस्कॉम क्या है? तो IT industry का सबसे सर्वोच्च बॉडी है, एपेक्स बॉडी है, जो सॉफ्टवेयर सर्विसेज के लिए काम करता है। नेस्कॉम का फुल फॉर्म है National Association of Software and Services Companies. 1988 में इसकी स्थापना हुई है। हाल ही में किस स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक स्टैंड का नाम रखा गया? तो सचिन तेंदुलकर के नाम पर यूएई में शारजा स्टेडियम है जिसका नाम रखा गया है।
दोस्तों यहां पर तेरह हजार दर्शकों की बैठने की क्षमता है और मैंने आपको सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के बारे में बताया है। सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक गेट का इनॉग्रेशन किया गया। अजय वारियर 23 ये जो अभ्यास है भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया जा रहा है? तो अजय वारियर भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में कोंकण अभ्यास भी होता है और इंद्रधनुष अभ्यास भी होता है। इसका जो सेवेंथ एडिशन है कहां पर हुआ है? तो इंग्लैंड में है सेलिसबरी, वहां पर अजय वारियर हो रहा है 27 अप्रैल से 11 मई तक। नेक्स्ट है 68th Hyundai Filmfare awards 2023 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किससे मिला है? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है गंगूबाई कठियावाड़ी को। गंगूबाई कठियावाड़ी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है और इसमें जो मुख्य किरदार निभाया है वो आलिया भट्ट ने निभाया है। 28 अप्रैल को जियो कन्वेंशन सेंटर मुंबई में इसका आयोजन किया गया है। दोस्तों फिल्म गंगूबाई कठियावाड़ी ने 10 पुरस्कार जीते हैं। फिल्म फेयर पुरस्कार की शुरुआत 1954 में हुई है। आज का आखिरी क्वेश्चन, एयर इंडिया के मुख्य तकनीकी अधिकारी को हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as chief technical officer of Air India? तो चीफ टेक्निकल ऑफिसर बने हैं सिसिरा कांता दास। क्या नाम है? सिसिरा कांता दास। सिसिरा कांता दास प्रेजेंट में विस्तारा में इंजीनियर के प्रमुख है। अब इन्हें यहां पर एयर इंडिया का चीफ इंजीनियर बनाया गया, एयर इंडिया का तकनीकी अधिकारी बनाया गया है। 1932 में एयर इंडिया की स्थापना हुई, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके सीईओ हैं कैंपबेल विल्सन। तो दोस्तों कैसा लगा आप लोगों को 60 क्वेश्चन, रैपिड क्वेश्चन, और बिल्कुल सच सच बताना, ईमानदारी से अपना फीडबैक देना और बताना और क्या कर सकते हैं इस क्लास के लिए। आज का सवाल है, वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाली आईएएफ की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे देना है। और दोस्तों पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना ना भूले, जहां पर आपको रेगुलरली पीडीएफ प्रोवाइड की जा रही है। वहां पे टेस्ट होता है, वहां पे अपडेट्स होते हैं। हम आपको सब कुछ प्रदान करने का प्रयास कर रहे हैं और आप अपने वैल्यूएबल फीडबैक और सजेशन हम तक पहुंचा सकते हैं। मैं हर एक कमेंट्स को पढ़ता रहता हूं ताकि मैं समझ सकूं कि हमारा हर एक जो स्टूडेंट है वो किस प्रकार की विचारधारा से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों अब चलने का समय हो गया है, इजाजत दीजिए मुझे, कल सुबह छह बजे फिर मिलेंगे इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन था उसको एक बार मैं चेक कर लेता हूं। यहां पर एक क्वेश्चन जो है मिसिंग है, आ, शायद ये क्वेश्चन था, एक सेकंड रुके आप।
राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन, इसका अध्यक्ष, ठीक है। चलिए ठीक है, ओके। अब चलने का समय हो गया, इजाजत दीजिए दोस्तों, ये यहाँ पर हमारा सेशन हो जाता है समाप्त। कल हम फिर मिलेंगे इसी जोश और इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। I think ये अरुणा सिन्हा होगा, इसका राइट आंसर अरुणा सिन्हा होगा, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।